आयरुवेद को जानने से पहले हम आयरुवेद शब्द की वित्पत्ति को भी हम समझ लें यहां आयरुवेद जो है आयू और वेद इन दो शब्दों के मेल से बना है तो जिसका आयूश का आर्थ होता है जीवन तथा वेद का आर्थ होता है विज्ज्यान या जानना यानि कि और अस्तांग हृदय के अंदर में स्वयम रिशी लिखते हैं कि आयूशो वेदह आयूर वेदह यानि कि आयूर अस्मिन विद्यते अनेना वा आयूर विंदतित्यायूर वेदह यानि कि जिसके अंदर हम कह सकते हैं कि इस प्रकार से जो आयूर शब्द का जो अर्थ वो हुआ कि संपूर्ण जीवन है उसका जो संपूर्ण विज्ञान है यह जिस आत्मा का निवास है जिन ज्ञानिंद्रिय आदि का निवास है उस संपूर्ण को जानना यानि कि आत्मज्यान से लेकर के शरीर-ज्यान का जो है उसका अर्थ है जीवन-विज्ञान तो इसलिए हम साधनबहास में हम कह सकें तो हम कह सकते हैं जिससे कि हम ठीक-ठाग प्रकार से जीन जीर सकेंगे ठीक प्रकार से कैसे जी सकेंगे, हमारे मन ठीक होगा तब, हमारा तन ठीक होगा तब, हमारा विचार ठीक होगा तब, तो इसलिए कहा कि यह जो विज्ञान है केवल रोगों की चिकत्सा, यह रोगों का विज्ञान परदान नहीं करता यह आईरवेदे से लिए, जीवन को ज तो यह एक ऐसी चिकत सा पधती है यह एक प्रणाली है जो स्वास्ते रक्षा रोग निवारण और दोनों के लिए विवस्थित और क्रमबद ज्यान का जो है जो प्रस्तूत कराता है हमको यहीं कि स्वास्ते रक्षा की भी बात करता है रोग निवारण के लिए हमारे लिए क ये प्राणी मात्र के लिए कल्यान के लिए है और सब के उन्नति के लिए भी है और विशेश करकर के मैं कहूं ति मानवता के लिए तो शारिक मानसिक वा अध्यात्मिक सभी पक्षों पर जो प्रभाव डालने वाला है तो इसलिए महरशी चरक ने चरक सहीता नाम गरंथ में जो उन्होंने जो परिभाशाएं दी हैं, आयरवेद की परिभाशा देते हुए वो बहुत गंभिरता के साथ, बहुत गहनता के साथ में वो कहते हैं कि हीत आयू, अहित आयू, सुख आयू, दुख आयू, इन सब का जो वरणन हो और उसके अंदर जो है आयू के लिए जो हित हितकर हितकर मतलब जो लाबकारी है जो पत्थ है और जो अहितकर है अहितकर को हम जो कहते हैं जो अपत्थ है ऐसे जो भी द्रब्य है गुण है कर्म है इनका जो वर्णन हो यहीं कि सभी चीज का जो व्यापक्ता के साथ जिसमें वर्णन हो और जिसमें आयू का मान मान आयू क सुखम, दुखम, आयुस, तस हिताहितं, मानम्च तच्छ, यतेंद्रम, आयूरवदः, सउच्यते, इससे सपस्ट हो जाता है, यही हम आयर्वेद की इस रिशी शिद्धान्द को, इस बात को समझें, तो आयर्वेद किसी भी वेक्ती विशेष के लिए, जाती विशेष के के लिए किसी religion के लिए जैसे क्योंकि आज कल कोई बात होती है तो हम religion कास्ट शेत्र इसकी बात करते हैं यानि कि इन सब के लिए या किसी country के लिए भी सिमित नहीं है यही आयरुवेद हम कह सकते कि यहां सारव भौम है सारव भौम का अर्थ होता है जो सभी जगा लागू होन वाला है सब के लिए है जिस तरह से यह जीवन सत्य है उसी तरह से आयरुवेद का जो सिध्धान्त है नियम है यह सभी स्थानों पर मान्य और यह सारव हम सत्य है इसलिए इसको शास्वत सारव हम और सर्वजनिन कहा है कर दो